नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 15 जनवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है। शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, हेमंत ऋतु है, पौष महीने की शुक्ल पक्ष की पंचमी है, नक्षत्र शततारका है, योग वरिया है। दिन का जो कर्ण है वह बवा है और जो रात का कर्ण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट से लेकर तीन बजकर पंद्रह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर एक बजे तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट से लेकर नौ बजकर तिरपन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर ग्यारह बजकर चौदह मिनट से लेकर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शुक्र के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। ईजी मनी के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। के बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन के लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे इंट्यूशन आ सकते हैं। उसी प्रकार महत्वपूर्ण काम भी है आप हाथ में ले सकते हो। जो भी आप काम हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है, स्वास्थ्य की समस्याएं आज आपके सामने आ सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। थोड़ा सा खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, किसी को कमिटमेंट, प्रोमिसेस, इस प्रकार की बातें आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। हालांकि आज के दिन जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम हो सकते हैं, लेकिन दिन आपके लिए सामान्य साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपकी जो रिलेशनशिप में व्यक्ति होंगे उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आज के दिन आपकी जो स्पेंडिंग रहेंगे, खर्चे रहेंगे, उस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए आज के दिन। घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर के जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। आज का जो दिन है आप आराम करना पसंद करोगे। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है काफी हेक्टिक साबित होगा। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, लेकिन वो पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में से हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको आज के दिन कुछ अनपेक्षित लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, लेकिन जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपका, आपकी एनर्जी लेवल, कॉन्फिडेंस काफी अच्छा देखा जाएगा। थोड़ा घूमना फिरना भी हो सकता है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो महिला कर्मचारी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, लेकिन आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। आज के दिन कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं, लेकिन दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 15 जनवरी 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।